सभी Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के विषय में पढ़ रहे हैं वचन, जो आपकी पुस्तक व्याकरण से लिया गया है। शुरू करते हैं। सभी बच्चे दिए गए कार्य को पढ़ेंगे और समझेंगे। वचन, वचन यानी नंबर, संख्या। एक या अनेक बताने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। प्यारे Goenkans, जिन शब्दों में हमें एक या एक से ज़्यादा के बारे में पता चलता है, उन शब्दों को क्या कहते हैं? वचन। जिन शब्दों से हमें एक से अधिक होने का पता चले, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिन शब्दों में हमें एक से ज़्यादा होने का पता चले, उन शब्दों को क्या कहते हैं? वचन। वचन के दो भेद हैं, भेद यानी पार्ट्स। वचन जो है, नंबर जिसको हम कहते हैं, उसके दो भेद हैं, एक वचन, बहुवचन। जैसा कि आप जानते हैं, सिंगुलर, प्लूरल, एक वचन, बहुवचन। अब देखें एक वचन किसे कहेंगे और बहुवचन किसे कहेंगे। एक व्यक्ति या एक वस्तु का बोध कराने वाले शब्द एक वचन कहलाते हैं। यानी जिन शब्दों में हमें एक व्यक्ति या एक वस्तु के बारे में पता चले, जो हमें सिर्फ एक चीज़ के बारे में बताएं, उन शब्दों को क्या कहते हैं? एक वचन। एक से अधिक बताने वाले शब्द बहुवचन कहलाते हैं। तो प्यारे बच्चों, जो हमें एक से ज़्यादा के बारे में बताता है उसे क्या कहते हैं? बहुवचन। यानी सिंगुलर को एक वचन और प्लूरल को बहुवचन। आशा है आप सभी बच्चे मेरी बात ध्यान से समझ रहे हैं, सुन रहे हैं। सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तिका पर ऐसे ही बनाएंगे। ऊपर आप लिखेंगे वचन और एक आप एक साइड एक अपनी जो आपकी पुस्तिका है एक जगह आप लिखेंगे एक वचन, तो दूसरी जगह बहुवचन। एक वचन के नीचे आप सभी बच्चे पहले एक माला बनाएंगे, जो कि बहुत बहुत ही आसान है बनानी। माला बनाएंगे, बहुवचन में आप दो माला बनाएंगे। यानी एक वचन के नीचे हम लिख सकते हैं एक माला, और दो जब है या दो से ज़्यादा है तो क्या लिखेंगे? मालाएं। ऐसे ही दूसरा चित्र बनाएंगे आंख, तो एक वचन में आएगी एक आंख और बहुवचन में कितनी आएंगी? दो, दो से ज़्यादा भी आ सकती हैं, तो आप बनाएंगे दो आंखें।
एक वचन में अगला चित्र तारा, और अगर हम बहुवचन में तारे लिखेंगे तो हमें दो, दो से ज़्यादा भी आप बना सकते हैं। आखिरी चित्र है केला, तो एक वचन में आएगा एक केला और बहुवचन में केले, बहुत सारे। एक वचन का अर्थ है एक और बहुवचन का है एक से अधिक, यानी एक से ज़्यादा। आशा है आप सभी बच्चों को कार्य समझ में आया। आज की कक्षा में वचन पढ़ा और वचन क्या है, जिसमें हमें एक से ज़्यादा होने का पता चलता है, एक से ज़्यादा चीज़ों की संख्या के बारे में पता चलता है। और वचन के कितने भेद हैं? दो, एक वचन, बहुवचन। एक वचन में हमें सिर्फ एक के बारे में पता चलता है और बहुवचन में एक से अधिक। तो सभी बच्चे ऐसा ही चित्र अपनी पुस्तिका पर बनाएंगे, एक वचन और बहुवचन। प्यारे Goenkans, आज की कक्षा में आपके लिए इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।